बच्चों, हम बारहवीं कक्षा की गणित की पाठ्य पुस्तिका का अध्याय तीन आव्यूह पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत आज हम विविध प्रश्नमाला के प्रश्नों को हल करेंगे। तो देखिए, हमारा अगला प्रश्न प्रश्न संख्या छह क्या कहता है? एक्स, वाई तथा जेड के मान ज्ञात करें। एक्स, वाई, जेड के मानों को ज्ञात कीजिए। यदि आव्यूह ए समीकरण A dash into A equal to I को संतुष्ट करता है। ए डैश का मतलब होता है ए का ट्रांसपोज, यानी कि परिवर्त। परिवर्त कैसे निकालते हैं? सभी पंक्तियों को स्तंभों में कन्वर्ट करके हम किसी मैट्रिक्स का परिवर्त निकाल सकते हैं बच्चों। तो यहाँ पर देखिएगा, ए मैट्रिक्स आपको गिवन है, ए डैश आप फाइंड आउट कर लेंगे, इस समीकरण को संतुष्ट करा देंगे। सामने आई लिखा हुआ है, आई का मतलब समान कोटि का आपका क्या हुआ, इकाई मैट्रिक्स हुआ, ठीक है। और एक्स वाई जेड ओ के मानों को प्राप्त कर लेंगे। तो ए डैश की वैल्यू देखिएगा बच्चों, हम समीकरण को संतुष्ट कराते हैं तो ए डैश की वैल्यू क्या लिख देंगे, आपका समीकरण है दिया हुआ है A dash into A equal to I आपको गिवन है। ए डैश की वैल्यू इंप्लाइज दैट क्वेश्चन में से ए से ए डैश बना लेंगे। कैसे? आप प्रथम पंक्ति को प्रथम स्तंभ बनाएंगे जीरो टू वाई जेड, तो देखिए जीरो टू वाई और जेड प्रथम स्तंभ बना दिया। द्वितीय पंक्ति X Y minus Z, X Y minus Z और एक्स माइनस वाई जेड, ये आपका ए डैश हो गया। मल्टीप्लाई में आपका ए, ए आपको गिवन है zero two Y Z X Y minus Z X minus Y Z, और सामने आपका आई यानी कि इकाई matrix one zero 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 one zero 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 one, ये आपको दिया गया है। देखिए बात को आगे बढ़ाते हैं, मल्टीप्लिकेशन करते हैं। मल्टीप्लिकेशन करते हैं तो पंक्ति का गुणा स्तंभ से किया जाता है मैट्रिक्स में, बच्चे भलीभांति परिचित हैं इस बात से। पहली पंक्ति पहला स्तंभ, तो देखिएगा जीरो को जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, zero x into x x square and x into x, एक और आपका एक्स स्क्वायर यहां पर मिल जाता है। उसके बाद देखिएगा जीरो इंटू टू वाई आपका zero, x into y plus x y और x into minus y minus x y. उसके बाद देखिए जीरो इंटू जेड आपका जीरो और यहाँ पर x इंटू आपका माइनस जेड कितना हो जाएगा, माइनस एक्स जेड हो जाएगा और x into z plus x z आपका बन जाने वाला है। उसके बाद दूसरी पंक्ति को सभी स्तंभों से मल्टीप्लाई करेंगे, टू वाई इंटू जीरो आपका जीरो, वाई इंटू आपका कितना एक्स कितना हो जाएगा एक्स वाई और minus y into x minus x y. उसके बाद two y into two y आपका कितना हो जाएगा four y square, y into y y square minus y into minus y plus का y square, two y into z आपका कितना हो जाएगा two y into z two y z हो जाएगा बच्चों का, और y इंटू आपका माइनस जेड माइनस का वाई जेड हो जाएगा और minus y into z minus y z एक और मिल जाएगा बच्चों को। उसके बाद तीसरी पंक्ति को सभी स्तंभों से मल्टीप्लाई करेंगे, z into zero zero minus z into x minus z x and z into x, ये एक और आपका प्लस का जेड एक्स प्राप्त हो गया। जेड इंटू टू वाई आपका हो जाएगा two y z minus z into y आपका हो जाएगा minus y z and z into minus y minus y z आपको यहाँ मिल जाएगा। उसके बाद जेड इंटू जेड बच्चों का हो जाएगा z square minus z into minus z plus का जेड स्क्वायर एक और जेड इंटू जेड एक और प्लस का जेड स्क्वायर, और ये मैट्रिक्स इक्वल टू आपका क्या है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स, जिसको आप लिख देंगे बच्चों one zero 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 one zero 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 one. इस इक्वेशन को आगे बढ़ाएं तो देखिए क्या मिलता है आपको, इंप्लाइज दैट लेफ्ट साइड में जो मैट्रिक्स है वो यहाँ पर zero plus x square plus x square two x square बन जाता है आपका, ये आपका कैंसिल आउट होके जीरो, यहाँ भी आपका जीरो, ये आपका जीरो हो जाता है। यहाँ पर आपको सिक्स वाई स्क्वायर मिलता है, ये जीरो हो गया, ये जीरो, ये एलिमेंट भी जीरो हो गया, और ये थ्री जेड स्क्वायर और इक्वल टू आपको मिल जाता है बच्चों one zero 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 one zero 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 one. इस तरह से इंप्लाइज दैट संगत अवयव बराबर होने चाहिए, अगर दो मैट्रिक्स बराबर हैं तो संगत अवयव बराबर करने के नियम से two x square equal to one और आपका six y square equal to आपका वन एंड आपका three z square equal to one आपको प्राप्त होता है इस मैट्रिक्स से। Implies that x square equal to क्या मिल गया, नीचे में टू गया तो one by two, y square equal to मिल गया one by six and z square equal to बन गया one by three. Implies that x equal to दोनों तरफ वर्गमूल लेने पे प्लस माइनस का चिन्ह आ जाता है, वन अपॉन टू का अंडर रूट तो वन अपॉन रूट टू हो जाता है। यहाँ से y का value plus minus one upon root six हो जाता है और z का वैल्यू आपका plus minus one upon root three हो जाता है। इस तरह x, y, z के मान बच्चों ने प्राप्त कर लिए। आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन में क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन, x के किस मान के लिए ये मैट्रिक्स एक है आपका पंक्ति मैट्रिक्स इंटू एक थ्री बाई थ्री का मैट्रिक्स है और एक स्तंभ मैट्रिक्स है, तीन मैट्रिक्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं और सामने क्या आपको ओ, ओ का मतलब क्या होता है, शून्य मैट्रिक्स प्राप्त होता है। तो x की ऐसी क्या वैल्यू हो कि सामने क्या मिल जाए, शून्य मैट्रिक्स। साहचर्यता का पालन किया जाता है मैट्रिक्स गुणन में, आप जानते हैं मैट्रिक्स गुणन साहचर्यता का पालन करता है। तो आप पहले दोनों फर्स्ट और सेकंड मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करके जो वैल्यू आए उसको, उस मैट्रिक्स को आप थर्ड मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, या आप ऐसा भी कर सकते हैं कि लास्ट वाले दोनों मैट्रिक्स को आप पहले मल्टीप्लाई कर दें और फिर उसके बाद फर्स्ट वाले मैट्रिक्स को जो रिजल्ट आए उससे मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करके वैल्यू रख सकते हैं। आपकी मर्जी है, आप कैसे भी करें। मैं इस मैट्रिक्स को यहाँ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ। देखिए कितना इसमें स्तंभों की संख्या कितनी है, एक दो तीन, और इसमें पंक्तियों की एक दो तीन। पहले मैट्रिक्स के स्तंभों की संख्या द्वितीय मैट्रिक्स के पंक्तियों की संख्या के बराबर हो तो आपका क्या हो जाता है, आपका ये गुणन संभव हो जाता है। तो देखिए गुणन संभव कराते हैं, इंप्लाइज दैट कितना मिलेगा? पहली पंक्ति को सभी स्तंभों से गुणा करना है तो पंक्ति एक ही बनेगी बच्चों, पंक्ति मैट्रिक्स ही प्राप्त होगा। पहली पंक्ति को फर्स्ट स्तंभ से, फिर द्वितीय से, फिर तृतीय से कराएंगे तो एक ही पंक्ति में अवयव आ जाएंगे। तो देखिए one into one one, two into two plus four and one into one plus one, और उसके बाद one into two two and two into zero zero and one into zero zero, उसके बाद one into zero zero and two into one कितना टू, और वन इंटू टू कितना हो गया आपका टू हो गया। इस तरह से ये आपका पंक्ति मैट्रिक्स हो गया। पास में स्तंभ मैट्रिक्स है, क्या है आपका जीरो टू एक्स, सामने आपका ओ यानी कि शून्य मैट्रिक्स, इंप्लाइज दैट। आगे बात को बढ़ाते हैं, आगे बात को बढ़ाएं तो क्या आएगा देखिएगा, यहाँ पे मिलता है आपको पंक्ति मैट्रिक्स एक चार और एक जुड़ के कितने बन गए छः, यहाँ पर दो और यहाँ पर कितने बन गए चार। इसका गुणन करवाना है किससे, जीरो टू और एक्स से, और आप सामने क्या लेते हैं शून्य मैट्रिक्स। देखिए करते हैं मल्टीप्लिकेशन तो बच्चों को क्या मिलता है, six into zero zero, two into two आपका कितना हो जाएगा प्लस का four, and four into x कितना हो जाएगा फोर एक्स। तो देखा बच्चों ये आपका एक एकल मैट्रिक्स प्राप्त हुआ। पहली पंक्ति पहला स्तंभ एक ही अवयव प्राप्त होगा। देखिए इसका जो ऑर्डर है वो कितना है वन बाई थ्री, इसका थ्री बाई वन। तो ये दोनों बराबर होने से तो क्या होता है गुणन, यानी कि पहले मैट्रिक्स में स्तंभों की संख्या दूसरे मैट्रिक्स में पंक्तियों के बराबर होते ही गुणन संभव हो गया। गुणन के बाद आपको वन बाई वन का यानी कि एकल मैट्रिक्स प्राप्त होता है जो कि प्राप्त हुआ है। इक्वल टू आपका शून्य मैट्रिक्स एक एकल मैट्रिक्स होगा तो इसमें एक ही अवयव होगा, तब ये बराबर हो सकते हैं। तो समान कोटि का क्या होना चाहिए, सामने शून्य मैट्रिक्स होना चाहिए। उस हिसाब से मैंने एक ही अवयव इसके अंदर लिया। आप सामने देखेंगे तो ये अवयव बराबर होने के कारण four plus four x equal to मिल जाता है बच्चों को जीरो, और एक्स इक्वल टू यहाँ से माइनस वन मिलता है जो कि आपका आंसर हो जाता है। इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर आठ। यदि ए एक मैट्रिक्स आपको गिवन है तो A square minus five A plus seven I बराबर जीरो क्या है कि नहीं, ये आपको सिद्ध करना है। सिद्ध करना है तो एल एच एस लेके चलेंगे और आर एच एस निकाल देंगे। सबसे पहले ए स्क्वायर फाइंड आउट करते हैं। ए स्क्वायर की वैल्यू देखिए, ए का ए से गुणन three one minus one two, यहाँ पर three one minus one two multiply करेंगे। पहली पंक्ति पहला स्तंभ, तीन को तीन से किया नौ, एक को माइनस एक से किया माइनस एक, तीन को एक से किया तीन और एक को दो से किया आपने कितना आया आपका दो, माइनस एक को तीन से किया आपने कितना आया माइनस तीन, और दो को माइनस एक से किया माइनस दो, माइनस एक को एक से किया माइनस एक और दो को दो से किया चार। आप देखते हैं बच्चों मैट्रिक्स इक्वल टू कितना आ जाता है, ये ये आपका एट हो जाता है, ये आपका फाइव, ये माइनस फाइव और यहाँ से थ्री, ये टू बाई टू का आपको मैट्रिक्स मिलता है। ठीक है, आपको एल एच एस ले लेना चाहिए। एल एच एस जो इक्वेशन आपको सेटिस्फाई करानी है, जो सिद्ध करना है, उसका एल एच एस है A square minus five A plus seven I equal to, देखिएगा ए की, ए स्क्वायर की वैल्यू लिख देंगे, L H S equal to क्या आया देखिए, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर कितना है eight five minus five and three, ये वैल्यूज हैं ए स्क्वायर में, माइनस फाइव ए, ए की वैल्यू है three one minus one two और फिर seven I, seven I, I की वैल्यू वन जीरो जीरो वन, जैसा कि बच्चे जानते हैं इकाई मैट्रिक्स होगा। चलिए आगे बात को बढ़ाएं तो आपको मिलता है eight five minus five three, ये माइनस फाइव को अंदर मल्टीप्लाई कर दें तो बाहर प्लस हो जाएगा और अंदर में क्या हो जाएगा minus fifteen minus five plus five और ये माइनस टेन, और यहाँ पर सेवन को अंदर में मल्टीप्लाई कर दें तो सेवन जीरो जीरो सेवन बच्चों को मिल जाता है। आगे बात करें, संगत अवयव जोड़ते हैं, संगत अवयव जोड़ेंगे तो संगत अवयवों को जोड़ने के नियम से देखिएगा eight plus minus fifteen plus seven, eight minus fifteen और plus seven, five plus minus five plus zero, five plus minus five तो माइनस ही हो जाएगा और प्लस जीरो, यहाँ से माइनस फाइव प्लस फाइव और आगे आपको क्या मिल रहा है यहाँ पर जीरो, तो ये प्लस में जीरो, संगत अवयव थ्री के माइनस टेन और सेवन, तो three minus ten plus seven, इस तरह से आपको ये मैट्रिक्स मिलता है। तो आप देखिए कितना हो जाएगा, eight minus fifteen plus seven, eight plus seven कितना हो जाएगा फिफ्टीन, माइनस फिफ्टीन से कैंसिल आउट होगा और जीरो, माइनस फाइव और फाइव आपस में कैंसिल आउट होके जीरो, माइनस फोर फाइव और फाइव यहाँ से भी कैंसिल आउट होके zero, minus ten, three plus seven plus के टेन माइनस के टेन कैंसिल आउट होंगे जीरो, और ये कितना हो जाता है बच्चों ओ। तो आप एल एच एस लेके चले थे और आप R H S find out कर लेते हैं, तो आपको जो दिया गया था वो इक्वेशन आपने सिद्ध कर दिया। इस तरह से बच्चे इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर नौ, मैट्रिक्स है उसी तरीके का है, तीन मैट्रिक्स आपको दिए हैं, सामने है आपका शून्य मैट्रिक्स, तो x का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, हम दोनों मैट्रिक्स को पहले मल्टीप्लाई कर लेते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। देखिए आप इन दोनों मैट्रिक्स को पहले मल्टीप्लाई कीजिए, कैसे करेंगे, इंप्लाइज दैट, ठीक है, x minus five minus one, ये आपकी पंक्ति है, स्तंभ से गुणा करेंगे तो कितना बनेगा देखिएगा, आपका बनेगा x into one x minus five into zero कितना बनेगा आपका, जीरो ही बन जाएगा, और माइनस वन इंटू टू कितना बन जाएगा, माइनस का टू बन जाएगा। पहली पंक्ति पहला स्तंभ, अब पहली पंक्ति दूसरा स्तंभ गुणा करेंगे, x into zero zero, minus five into two minus ten, minus one into zero zero.
आगे बढ़े, आगे बढ़े तो पंक्ति को तीसरे स्तंभ से गुणा करेंगे, कितना टू एक्स और आपका कितना हो जाएगा minus five into one minus five और यहाँ से माइनस वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा माइनस थ्री। ये आपका मैट्रिक्स बना एक पंक्ति मैट्रिक्स इन दोनों मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने से। ठीक है, गुणा में है स्तंभ मैट्रिक्स जो कि एक्स फोर वन है, सामने है आपका ओ शून्य मैट्रिक्स, जो भी मैट्रिक्स आ जाएगा उतनी ही कोटि का अपन सामने क्या रख देंगे शून्य मैट्रिक्स। लेफ्ट साइड में बात करते हैं, कैलकुलेट करते हैं इसको, ये हुआ x माइनस टू, ये हुआ माइनस टेन और ये एलिमेंट बना आपका टू एक्स माइनस एट और स्तंभ मैट्रिक्स बना एक्स फोर वन और आगे ओ। इंप्लाइज दैट पहली पंक्ति पहला स्तंभ गुणा करेंगे तो देखिए एक ही एकल मैट्रिक्स आएगा आपका, एक पंक्ति को एक स्तंभ से गुणा करना है तो एक ही एलिमेंट बनेगा आपका। देखिए x माइनस टू एक्स से मल्टीप्लाई होगा तो x into x minus two minus दस चार से माइनस चालीस, two x minus eight x से तो plus two x minus eight one से मल्टीप्लाई होके जुड़ जाएगा और सामने आपका ओ। इसको थोड़ा सा कैलकुलेट करें तो देखिए कितना बनेगा, x into x x square, x into minus two minus two x जो इस प्लस टू एक्स से कट जाएगा और फिर आपका माइनस फोर्टी और माइनस एट बन जाएंगे माइनस फोर्टी एट और इक्वल टू ओ। ओ शून्य मैट्रिक्स है जिसमें एक ही अवयव है, क्योंकि ये भी एकल मैट्रिक्स है तो सामने भी शून्य मैट्रिक्स एकल मैट्रिक्स ही होना चाहिए, तभी वो बराबर हो सकते हैं। ठीक है, x square minus forty eight equal to क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा और यहां से बच्चे कहेंगे x square equal to forty eight आ जाएगा, implies that x equal to plus minus दोनों तरफ वर्गमूल लेने की प्रक्रिया से फोर्टी एट का क्या हो जाएगा आपका अंडर रूट लग जाएगा। तो ये आपका आंसर हो जाता है बच्चों। आगे देखेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। एक निर्माता तीन प्रकार की वस्तुएं एक्स, वाई तथा जेड का उत्पादन करता है। अच्छा भाई, एक कंपनी में तीनों प्रकार की वस्तुएं बनती हैं, एक्स, वाई और जेड प्रकार की वस्तुएं हैं, जिनका वह दो बाजारों में विक्रय करता है। वस्तुओं की वार्षिक बिक्री नीचे सूचित है, नीचे निम्न प्रकार सूचित है। देखिए आपके पास दो बाजार हैं, फर्स्ट सेकंड, जैसे ये जयपुर हो गया और ये अजमेर हो गया, तो इन दो जिलों में अपने उत्पादन को बेच रहा है वो। ये एक्स प्रकार की वस्तुएं हैं, ये वाई प्रकार की, ये जेड प्रकार की। ठीक है, एक्स प्रकार की वस्तुएं फर्स्ट बाजार में दस हजार वस्तुएं बेची जाती हैं और सेकंड बाजार में छह हजार वस्तुएं बेची जाती हैं। ये कहना चाहता है इतनी यूनिट बेची जा रही है।
वाई प्रकार की वस्तुएँ फर्स्ट बाजार में 2000, द्वितीय बाजार में 20,000 बेच रहा है, और जेड प्रकार की वस्तुएँ 18,000 फर्स्ट बाजार में और 8,000 द्वितीय बाजार में उसके द्वारा बेचा जा रहा है। तो ये जो बेचा गया ये यूनिट्स हैं वस्तुओं की, इसका एक मैट्रिक्स बनाया जा सकता है। तो कितनी दो तो पंक्तियाँ दिखाई दे रही हैं और तीन स्तंभ दिखाई दे रहे हैं, दो बाई तीन का एक मैट्रिक्स बच्चों को मिल जाता है। तो बच्चे ऐसा मान सकते हैं कि माना ए एक मैट्रिक्स है जो कि वस्तुओं की क्वांटिटी जो आप बेच रहे हैं दोनों बाजारों में उनका आकलन कर रहा है। जैसे कि दस हजार फर्स्ट एलिमेंट यानी प्रथम बाजार में एक्स प्रकार की वस्तु, फिर दूसरा दो हजार, फिर अट्ठारह हजार। यहां पर सेकंड बाजार में एक्स प्रकार की वस्तुएँ कितनी बेची जा रही हैं, छह हजार वस्तुएँ बेची जा रही हैं, और ये बीस हजार बेची जा रही हैं वाई प्रकार की वस्तुएँ, और आठ हजार बेची जा रही हैं आपके जेड प्रकार की वस्तुएँ। कौन से बाजार में, द्वितीय बाजार में। तो इससे हमें देखने से पता लग जाता है कि कौन से बाजार में कितनी क्वांटिटी बेची जा रही है वस्तुओं की और कौन से प्रकार की वस्तुओं की बेची जा रही है। आगे आपसे कुछ पूछा गया है क्वेश्चन में, यदि एक्स वाई जेड की प्रत्येक इकाई का विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य से आय प्राप्त होती है, देखो तो विक्रय मूल्य ढाई रुपए तो एक्स प्रकार की वस्तुओं का है एक यूनिट का, और एक यूनिट एक वस्तु जब बेचते हैं वाई प्रकार की तो उसका डेढ़ रुपया वो लेते हैं, यानी कि विक्रय मूल्य इतना है, और एक रुपया जेड प्रकार की वस्तु का है, ऐसा वो कहना चाहता है। तो बच्चे ये मान सकते हैं कि माना बी एक स्तंभ मैट्रिक्स है, एक स्तंभ मैट्रिक्स ले लेंगे और स्तंभ मैट्रिक्स में ढाई रुपया, two point पाँच रुपीज, वन पॉइंट फाइव रुपीज, डेढ़ रुपया और एक रुपया, इस तरह का स्तंभ एक्स प्रकार की वस्तु, वाई प्रकार की वस्तु, जेड प्रकार की वस्तु, इस तरह से मान सकते हैं। तो आपको प्रत्येक बाजार का कुल रेवेन्यू मतलब कुल आय प्राप्त हो जाएगी गुणन से, किसके, ए और बी के गुणन से। ठीक है, अब देखिए हम पीछे चलते हैं और इस कुल आय प्राप्त करते हैं। तो कुल आय क्या बनेगी, कुल आय प्रत्येक प्रकार के बाजार से, ठीक है, फर्स्ट बाजार से भी और सेकंड बाजार से भी। तो देखिए मैं यहां पर कहूं कि मैं ये कहूंगा कि ए इंटू बी से प्राप्त होगी, क्यों, ए का मतलब क्या हुआ, देखिए दस हजार, दो हजार, आपका अठारह हजार, ये आपका छह हजार है यहां पर, ये आपका बीस हजार है और ये आपका आठ हजार है। इसको जब गुणा करेंगे हम बी से, और बी में क्या है टू पॉइंट फाइव ढाई रुपया, और ये एक पॉइंट फाइव और ये एक रुपया। ध्यान दीजिए बच्चों, ये एक्स प्रकार की वस्तुएँ, ये वाई प्रकार की, ये जेड प्रकार की। पहली पंक्ति पहले स्तंभ से इस तरह से गुणन होता है मैट्रिक्स में। तो ये जो एक्स है ये किससे, ढाई रुपए से गुणा होंगे, दोनों, नीचे वाला भी ऊपर वाला भी, जब मैट्रिक्स गुणन करेंगे तो। ये जो y है किससे गुणा होंगे, 1.5 से, तो y का विक्रय मूल्य कितना है, एक यूनिट का 1.5 रुपया ही है। और z किससे गुणा होगा, एक से गुणा होगा, तो z की एक इकाई की कीमत, विक्रय मूल्य कितना है, एक रुपया। तो इस गुणन से हमें कुल रेवेन्यू यानी कुल आय प्राप्त हो जाएगी, तो ए भी हमें कुल आय प्राप्त करवा देगा। प्रत्येक प्रकार के बाजार में ऊपर जो लिखी होगी प्रथम बाजार और नीचे जो लिखी होगी द्वितीय बाजार से आय। तो देखिए इस गुणन को दो करते हैं, कितना आता है, दस हजार को ढाई से गुणा करेंगे कितना बनेगा बच्चों का, पच्चीस हजार। ठीक है, दो हजार को डेढ़ से गुणा करेंगे प्लस तीन हजार, और अठारह हजार को एक से करेंगे प्लस अठारह हजार। छह हजार को ढाई से करेंगे तो देखिए छह हजार ढाई से गुणा हो रहा है, एक्स प्रकार की वस्तु है, एक, एक यूनिट की कीमत ढाई रुपया है, तो छह हजार यूनिट की कीमत आ जाएगी टोटल, छह हजार इंटू ढाई हजार कितना हो गया, पंद्रह हजार। बीस हजार को डेढ़ से गुणा करोगे तीस हजार, और आठ हजार को एक से गुणा करोगे आठ हजार। बच्चे देखेंगे कि ये वैल्यूज कितनी आती हैं कैलकुलेशन के बाद, पच्चीस हजार और तीन हजार आपका कितना हो गया, प्लस अट्ठारह हजार, तो पच्चीस हजार प्लस तीन हजार और अट्ठारह हजार, तो आपका हो गया छियालीस हजार, तो ऊपर हो गया फोर्टी सिक्स थाउजेंड, यानी कि फर्स्ट बाजार में छियालीस हजार रुपए का रेवेन्यू प्राप्त हो रहा है टोटल। द्वितीय बाजार की बात करें तो पंद्रह हजार प्लस तीस हजार पैंतालीस हजार, पैंतालीस हजार और आठ हजार तिरपन हजार। द्वितीय प्रकार के बाजार में तिरपन हजार रुपए का रेवेन्यू टोटल प्राप्त हो रहा है, कुल आय ये प्राप्त हो रही है। आगे बी ऑप्शन क्या कह रहा है देखिएगा, बी ऑप्शन कह रहा है कि यदि उपयुक्त तीन वस्तुएं जो एक्स वाई जेड वस्तुएं हैं आपकी, प्रत्येक इकाई की लागत, अब लागत भी आती है, लागत कैसे, कंपनी में कोई सामान बन रहा है तो लाइट भी जल रही है उसका पैसा देना पड़ता है, मजदूर काम करते हैं उनका पैसा देना पड़ता है, उसके बाद आपका जो भी कच्चा माल आता है उनका पैसा देना पड़ता है, बहुत सारी लागतें होती हैं, उन सब का जोड़कर और प्रति यूनिट निकाल लिया जाता है कि एक यूनिट बनाने में इतनी लागत आ रही है। ठीक है, तो प्रति यूनिट कॉस्ट आपको दे रखी है, दो रुपया तो एक्स प्रकार की वस्तु पे खर्चा आ रहा है बनाने में, और एक रुपया वाई प्रकार की वस्तु पर पचास पैसे यानी कि जीरो पॉइंट पांच रुपया, जीरो पॉइंट पांच मतलब पचास पैसा, जीरो पॉइंट पांच रुपया किस पे यानी आधा रुपया किस पे खर्च हो रहा है आपका जेड प्रकार की वस्तु को बनाने में आ रहा है। तो ये हो गई आपकी कुल लागत। तो कुल लागत के लिए मैं मानूं, एक मान लेता हूं कि सी मेरे पास मैट्रिक्स है और वो स्तंभ मैट्रिक्स लागत से बना स्तंभ मैट्रिक्स बना देता हूं। देखिए दो रुपया एक रुपया और फिर पचास पैसा यानी जीरो पॉइंट पाँच, ये सी को मान लेता हूं। अब इस सिस्टम मैट्रिक्स को जब मैं ए से गुणा करूंगा तो मेरे पास टोटल दोनों बाजारों की क्या आ जाएगी, लागत आ जाएगी। अब मुझे प्रॉफिट जब निकालना होगा, ग्रॉस प्रॉफिट यानी कि कुल लाभ निकालना होगा, तो कुल आय में से कुल लागत को घटा देंगे तो बचा हुआ जो होता है वो क्या होता है, आपका कुल लाभ होता है। तो कुल लाभ बराबर कुल आय यानी कि विक्रय मूल्य, एक ही बात है, माइनस कुल लागत। तो सबसे पहले कुल लागत निकालते हैं। पीछे कुल लागत देखिएगा, दोनों बाजारों की अलग-अलग कुल लागत कितनी आई, कुल लागत बराबर आपका मैट्रिक्स दस हजार यहां लिखा हुआ है मैट्रिक्स ए में, और यहां पर आपका कितना है दो हजार, और फिर आपका है अट्ठारह हजार, और यहां पर है आपका छह हजार एक्स प्रकार की वस्तुएं द्वितीय बाजार में, फिर वाई प्रकार की वस्तुएं द्वितीय बाजार में बीस हजार यूनिट बेची जा रही हैं, और ये आठ हजार। इस तरह का मैट्रिक्स है। इनटू में आपका सी कर दिया जाए, सी क्या बना था आपका दो रुपया, एक रुपया और जीरो पॉइंट पाँच, ये आपका सी बना था अभी जिसको आपने सी माना है। इसको गुणा करते ही कुल लागत आ जाएगी। देखिएगा कुल लागत कितनी हुई बच्चों की, इंप्लाइज दैट दस हजार को दो से गुणा किया बच्चों ने, कितना हो गया बीस हजार रुपया, प्लस दो हजार को एक से किया दो हजार, और अठारह हजार को जीरो पॉइंट पांच से किया नौ हजार, छह हजार को दो से किया कितना हो गया बारह हजार आपका, बीस हजार इंटू एक प्लस बीस हजार हो गया, और आठ हजार इंटू जीरो पॉइंट पाँच आपका चार हजार हो गया। तो देखिए प्रथम और द्वितीय बाजार से जो आपका कुल बना, कुल लागत जो लगी वो देखिए बीस हजार प्लस आपका दो हजार बाईस हजार प्लस नौ आपका कितना हो गया आपका इकतीस हजार। ये कुल लागत आई प्रथम प्रकार के बाजार में जो वस्तुएं बेची गई उनकी। द्वितीय बाजार में जो द्वितीय बाजार में जो वस्तुएं बेची गई उनकी लागत बारह हजार प्लस बीस हजार बत्तीस हजार और चार छत्तीस हजार, छत्तीस हजार रुपए की लागत उन पर आई। तो ये कुल लागत। अब कुल लाभ की बात करें, कुल लाभ जैसा कि बच्चों को बताया गया था, जो कुल आय है प्रत्येक बाजार की, जो ऊपर मैट्रिक्स आपने निकाला वो डिनोट कर रहा है, माइनस कुल लागत आपका ये मैट्रिक्स डिनोट कर रहा है दोनों बाजार की, ये फर्स्ट बाजार की आपकी, ये सेकंड बाजार की। तो कुल लागत को घटा दिया जाए तो आपका कुल लाभ बच जाता है। कैसे निकालेंगे? कुल आय आपने देखी थी, कुल आय का जो मैट्रिक्स था, प्रथम बाजार में कुल आय कितनी हुई थी आपकी फोर्टी सिक्स थाउजेंड, द्वितीय बाजार में आपकी कुल आय कितनी थी फिफ्टी थ्री थाउजेंड, ये मैट्रिक्स बना था। माइनस प्रथम बाजार में कुल लागत कितनी आई अभी निकाली आपने इकतीस हजार, और द्वितीय बाजार में छत्तीस हजार, अब इनको घटाएंगे तो जो मैट्रिक्स प्राप्त होगा वो कुल लाभ को दर्शाएगा और दोनों बाजारों में फर्स्ट और सेकंड में छियालीस माइनस इकतीस करेंगे आप पंद्रह हजार आ गया आपका, और तिरपन माइनस छत्तीस करेंगे आपका सत्रह हजार आ गया। तो देखिए आप देखते हैं प्रथम बाजार में आपको पंद्रह हजार रुपये का लाभ होता है, द्वितीय बाजार में आपको सत्रह हजार रुपये का लाभ होता है, और आप दोनों बाजारों का सम्मिलित लाभ की बात करें, मतलब आपको इस पूरे कारोबार में जो लाभ हुआ है वो पंद्रह प्लस सत्रह कितना हो गया, बत्तीस हजार रुपये का लाभ हो गया। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं बच्चों। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।